नमस्कार आप देखरा हैं अम्राइन इने लिए नहुंआ आपको साथ मुखन पुश्वा आज हम जा रहा है माँ पेश्ण देगी तो माँ के दर्शन करने के बाद अब हम पहुंच चुके हैं कट्रा कट्रा से अब हम हमारे आगे की यात्रा प्रारम करेंगे माँ बेश्ण देवी यात्रा से जुड़ी संपूर्ण जानकारी के लिए इस वीडियो में अन्तक बने रही है यात्रा प्रारम करने से पहले यात्रियों को सबसे पहले अपना पंजियन करना होता है माँ बेश्ण देवी की यात्रा कट्रा से सुरू होती है और इससे पहले रश्टिशन करना होता है यहां से आप इसका रश्टिशन की परची मिल जाएगी जिससे आप अपनी यात्रा के लिए आप एक काड़ बन वसकते हैं आपके पता है आज हम आप इसनो परची मिल आप बन अपनी जाएगी नहीं जाएगी लिए बन वाली है आपको जानकारी के लिए बता दें या त्री कार्ड निसुल्क बनाया जाता है जिसमें किसी फिरकार का सुल्क नहीं लिया जाता है जिसमें कार्ड बनाने के लिए आपको आपके डिस्टिक और आपसे बेसक जानकारी पूछी जाती है जिसके बाद आपको निसुल्क कार्ड बनाकर दे दिया जाता है जिससे आप अपनी आत्रा पूरी कर सकते हैं जैसे ही आप अपनी आत्रा प्रारंब करेंगे तो थोड़े ही दूर चल के आपको एक चेक पुश्ट पड़ेगा जहां पर आपके सामान की चेकिंग की जाएगी और आपको चेक किया जाएगा जिसमें आपके पास कार्ड होना आनिवारी है कार्ड होने की बाद आपको आगे जाने दिया जाएगा जैक पुश्ट से थोड़े ही दूर आगे चलेने तो आपको बाड़ गंगा दिखाई देगी यहां बाड़ गंगा पर आप इश्टनान करने के बाद आप अपनी यात्रा प्रारम कर सकते हैं नमस्कार दर्शकों आप देख रहे हैं आपको आपको पत्रा है आपको पीछे देख रहे होंगे यह बाड़ गंगा देख रही है करने से पहले जो भक्त आते हैं बड़ी दूर दूर से पहले यहां पर इश्नान करते हैं आप देख रहे होंगे यहां से जो यात्रा प्रारम की जाएगी और मां भक्त दर्सन करेंगी आप देख रहे होंगे बड़ी संक्याम यहां पर यहां पर आते हैं बड़ी संक्याम भक्त यहां पर जो कुछ मैला हैं बच्चे हैं बड़े आनंदे के साथ यहां पर इश्नान कर रहे हैं इश्नान करने के बाद वो अपनी यात्रा है उपरारम करें तो और आगे की जानकार के लिया मंत्राइब बने रही है कि कट्रा से बाण गंगा की दूरी करीब 4 किलिमीटर है जहां जाने के लिए टेक्सी की सुद्धा उपलब्द कराई जाती है बाण दंगा मैश्नान करने करके और माता के प्राचीन चरण पादुका के दर्सन करने के बाद आप भवन माता बेश्न देवी के दर्सन के लिए यात्रा शुरू कर सकते हैं बाण गंगा से भवन की दूरी करी 12 किलिमीटर की चड़ाई होती है बाण गंगा से भवन की चड़ाई को पुरा करने के लिए आप घोडा खचर और पाल्की की सुद्धा उपलब्द कराई जाती है माता बेश्न देवी ले जाने वाले गोड़े और खचर का पृति ब्यक्ति किराया लगबग बारा सो रुपे तथा पाल्की का किराया लगबग तीन हजार रुपे होता है यह किराया सीजन के अनुसार जादा कम होता रहता है आप देख रहा है हमें चड़ाई चड़ा रहा है अभी सीडियों से चड़ रहे थे लोग रहते हैं इनको समस्थ्या रहती है वह गोड़े यानि खचर कहते हैं हुंसे या पाल्की का सारा ले सकते हैं और यह लोग ठुक गये तब ही बैटे आने की रहें रचे के लिए ट्रॉली है कर दो कि कर दो कर दो इवक्लिक यतुरियों से हमें कष़ा देख ये यह सब साफ है हुआ को ऐसम भूद के भला सबकर से ृफ में इस्बाहा है से यहाँ कि यहां पर हमको मैसूस हो रहा है बड़ी सांदार है आप देख रहा होंगे कितना सुंदर या यह नजार आप देख रहा होंगे कितना प्यार नजार यहां का लग रहा है जैसे कि मैं आपको देखा पा रहा हूं जैम आता दी कि दुन पर लोग जूनते हुए आगे बढ़ते जा रहे हैं यहां से फिर से एक बार जो यात्री है उनके चेकिंग की जाए सामान की होगी तो चलते हैं और आगे नकावी देखने के लिए बने रही हमारे साथ जैसे कि आपको पता है कि यहां पर पहुंचने बाले और इस साइड मैं देखाना चाहूंगा यह यह व्यू आप देख रहा होंगे कि चाहरा लगा होगा लोग जैसा महसूस कर सकते हैं वहां जाहरा और अपने चलाई पूरी कर रहे हैं साइड आप देखा हैं यह सहर है यहां का बेश्व देवी दाम का वो शहर यहाँ पकर देख रहा होगा इस वीडियो में बने रही है इस वीडियो में बने रही है आप देख रहे हूंगे हम अर्दकुमारी पहुंच चुके अर्दकुमारी का यह बवन है आप देख रहे हूंगे यह यह रहते हैं वो रुखते हैं इस साइड आप देख रहे हैंगे यह मंदर है यह मंदिर में क्योई कि ज्यादा है धूटी गुपा होने के कारण यहां जादा भीड रहती है तो अगर आप अभी टिकेट कटाएंगे तो तुमकि हम साम तक हमारा नम्मरा आया ज्यादा भीड होने की बड़े से अंदर मंदर में कैमरा एलाओ नहीं है इस वज़े से हम आपको दर्शन नहीं करा पाए हदा कि मैं पीछे से आपको जो गुषा का है उसका वीडियो मैं आपको देखाने की कोशिश करूँगा अगर आप दर्शन करना चाहते तो यह पीछे कर्वा आपको? ह salvar कर दो सबग्ता कर अदे घड भुष में अप्रत कर पिती तर करए नहीτε कव सकतो हुआ हाुआ में पिती कर दिछ पह जड्दीा! अर्दकुमारी मा के दर्सन के बाद हमने अपनी आत्रा आगे प्रारम कर दी है आपको बता दें अर्दकुमारी मा से भावन की दूरी मिनिमम पहले से आधी रह जाती है अब आपको आधी दूरी तै और करना है अब आपको आपकुमारी मा में सब्यान ट्रा आपको आपक सारद कर दो करी乐 गोडू दार एक टेम डेज़ाई आखिरकार चड़ाई चड़ते चड़ते हम्मा की भवन की करीब पहुची गए आपको बता दें भवन यहां से एक किलो मीटर आगे आप भवन का सुन्दर नजारा यहां से देख सकते हैं आखिरकार हम मा की भवन पहुची गए आपको बता दें यहां आपको अपके सामान की सुरक्चा के लिए आपका सामान लोकर में रखना होगा लोकर में सामान रखनी से पहले आप यहां इस्नान करेंगे इस्नान करने के बाद आप अपना सामान लोकर में रखें और मा के दर्सन के लिए गफा में जा सकते हैं आपको बता दें गफा में केमरा इलोक्टोनिक चीज़ माता बेशनोरानी के पिंडी रूप के दर्सन करने के बाद अब हम बहरों बाबा के दर्सन के लिए चल पड़े हैं वहीं से कुछ ही दूरी पर बाबा बहरों बाबा का मंदर इस्तित का जाता है कि बहरों के दर्सन करने के बाद ही मा की यात्र जो है वो सफल मानी जाती है जो भी मनुकामना मा से मांगी जाती है बहरों बाबा के दर्सन करने के बाद ही पून होती है तुोर्ष जगिए sih? वेक अबस्ट अς जेक अबस्त थो क्रकैल कि अबस्त कि अबस्त से जबस्त कर दो कर दो कर दो परनेश सेत्यून सब्सक्राइब करो हुआ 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 हुआ